Hello everyone, welcome back to TCC web development bootcamp और आज का हमारा जो topic है पहला वो है forms सबसे पहले तो हम देखेंगे कि forms basically होते क्या है जैसे कि अगर इस site पर देखे जाएं तो एक form की example दी गई है ये form Facebook की तरफ से use किया जाता है यूजर से data collect करने के लिए login का तो इस से हम basically ये idea ले सकते हैं एक website के उपर किसी भी user से data उसका collect करने के लिए इस्तमाल किया जाते हैं अब वो data different किसम का हो सकता है for example अगर एक college की website है तो वो data collect कर सकती है admission के लिए जैसे के name, father name, ID card number, etc जैसे के Facebook की एक website है तो वो email और password login के लिए information collect कर रही है using a form इसी तरह अगर और मुक्तलिब किसम की website पर अगर देखा जाए तो newsletters के लिए forms को collect किया जाता है data आपका email ताकि आपको email की marketing की जा सके तो ये basically एक form होता है जो के आपको data user का collect करने के लिए इस्तमाल किया जाता है अगर इसके हम definition यहाँ पर देख लिए data हमें देने के लिए data input करने के लिए जो हम element इस्तमाल करते हैं HTML के अंदर वो होते हैं HTML forms अब इसका basic हम अब syntax देखेंगे कि HTML form का कौन-कौन से elements है और उसका basic syntax क्या है तो अगर हम यहाँ पर देखें अब तो हमारे पास हैं form के elements HTML के form के अंदर कौन-कौन से basically element इस्तमाल किये जाते है तो हमारे पास यहाँ पर एक list है 10 elements की जो के HTML के अंदर forms के लिए इस्तमाल किये जाते हैं और उन तमाम के यहाँ पर syntax भी मुझूद है हम one by one करके तमाम elements को यहाँ से देखेंगे और उनका syntax भी देखेंगे देन हम उसको vs code के अंदर code करेंगे अगर हम देखें हमारा पास पहला element जो है हमारा form का है जिसना के हमने previously tables के अंदर देखा के एक हमारे पास tag था जो के table का tag था जो के एक पूरे table को wrap करा था इसी तरह अगर same analogy इस्तमाल करें हम forms के लिए तो एक form का tag है जिसका opening tag मुझूद है और उसका closing tag भी है तो ये इन दोनों के अंदर opening और closing tag के अंदर जो भी data हमारा बाकी जितने भी elements हैं ये तमाम जाएंगे opening और closing tag के अंदर then हमारे पास एक element है input का इसका ना opening है ना closing tag है इसका सिरफ एक opening tag है closing tag इसका नहीं है और इसके अंदर मुक्तलिफ attributes पास होंगे जिससे इसकी shape त्यार की जाएगी तो अभी हम इसको code करेंगे पहले दो elements को use करते हुए हम एक small सा form बनाएंगे अपने VS code के अंदर अगर यहाँ पर हम देख लें एक अपनी हमारी HTML की file है इसके अंदर हम आज है और यहाँ पर जैसे के हमने भी discuss किया एक हमारे पास element आएगा form का जिसके अंदर हमारा सारा का सारा form का code wrap होगा for example हमें अगर जितने भी elements हमें अपने form के अंदर चाहिए तो सारे के सारे इस form के tag के अंदर आएंगे opening और closing के अंदर आएंगे दूसरा जो हमने अभी tag पढ़ा है वो है input का अभी हम write कर लेते हैं इतर input tag और अभी के लिए यहाँ पर हम एक type इसकी कर देते हैं type text और अगर हम इस code को अपने browser के अंदर अगर हम review करें तो यहाँ पर हमारे पास एक input field आ चुकी जिसके अंदर हम data input कर सकते हैं आप text के अंदर हम आप number भी input कर सकते हैं आप blank space भी input हो सकती है और यहाँ पर letters भी input हो सकती है लेकिन for example अगर आप किसी से उसका phone number collect कर रहे हैं तो आप तो नहीं चाहेंगे उसके अंदर letters input हो सकें तो इसके लिए जो आपका changing is code के अंदर आएगी वो आएगी input type के अंदर हम इसका type text है ना तो text से हटा के हम इसका type कर देंगे number अब क्या होगा अगर मैं अपने browser पर वापिस जाऊ और यहाँ पर मैं अगर अपना text input करने की कोशिश करूँ आप अगर मेरी keyboard की voice सुन सकते हैं तो मैं काफी साथ text यहाँ पर लिखने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन कुछ भी नहीं लिखा जा रहा लेकिन अगर मैं यहाँ पर number input करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पर number input हो रही है तो यह basically input type number हो गया कि इसके अंदर अब सब number ही input हो सकेंगे text input नहीं हो पाएगा इसी तरह अगर हम और देखें input की types को तो काफी साथ types है तो button है, check box है, color है, date है, date time है, email है, file है इस तरह काफी सारे हैं जिस type का आप data user से input करवा रहे हो उस type का आप input का element लगाएंगे अपने form के अंदर अगर for example, अगर हम में कोई options, multiple choice options हो उनमें से हमने किस चीज़ को choose करवाना हो तो हम क्या करेंगे, check box और अगर हम अपने website को पर जाएं अब यहाँ पे एक बड़े input के बजाए क्या आगया एक box आगया जिसको हम check कर सकते हैं तो यह input type check box हो गए इसी तरह एक order famous और use होती है most वो होती है, input type radio तो यहाँ पर अब क्या आगया एक radio button आगया है जिसको हम on off कर सकते हैं तो यह हमारे पास input type radio है then यह हमारे पास input type email है अब input type email से क्या होगा कि आपके basically यह तो input type text की तरह ही है लेकिन इसमें अब दो चीज़े हैं हमारी different आ चुकी है एक different आ चुकी है कि अगर जब हम form input करेंगे तो हमारा यह जो input type email वाला input है तो यह वाला हमारा validate करेगा कि अपना जो भी text user ने input किया है उसके अंदर एक यह वाला sign मुझूद हो एक तो यह बात आगी कि validation होगी इसकी देन दूसरा जो बात आएगी कि आप जब अपने mobile के उपर इसको खोलेंगे ना mobile devices के उपर अपने इस input को open करेंगे data input करने के लिए तो आपका keyboard change होके यह वाला जो आपका आजाएगा ना sign यह आपके keyboard के front पे आजाएगा आपको navigate नहीं करना पड़ेगा दो चार menu उसके बाद इसको open करने के लिए तो इमेल के अंदर यह तो इस्तमाल होता है हर इमेल के अंदर तो इसके लिए accessibility यह हो जाएगी कि आप अगर input type एमेल रखेंगे तो आपका यह वाला जो sign है यह keyboard के front पे आजाएगा तांके आप इसको use कर सकेंगे इस तरह मुक्तलिफ और भी input की types हैं इसकी short video एक हमारी YouTube channel के उपर आ जाएगी और आप भी यहाँ पे मुक्तलिफ types देख सकते हैं आप online google पे भी search कर सकते हैं इन तमान types को और यहाँ पे सब को study कर लें अभी के लिए हम इसको remove करेंगे और अपने next tag की तरफ जाएगे जो के है text area अब input हमने देखा कि इसके अदर text भी input किया जा सकता है नमबर भी input किया जा सकते हैं और अगर हम एक example ले लें कि हम यहाँ पे एक input दोबारा input कर लेते हैं अपना लगा लेते हैं टाइप text के साथ और अब हम चाहते हैं कि अपने हम user से अपने हम जो हमारे customer है या user हैं उन से हम एक essay लें एक पूर पर बड़ा essay हो जिस तरह के जो admission के लिए essay होता है या और मुक्तलिफ किसम के कुछ use case हो सकता है जिसके नदर एक बड़ा paragraph आपने किसी user से input लेना हो तो अब इसमें क्या problem है कि हम कुछ words के बाद अब हम जस्ट एक ही line देख सकते हैं उससे ज़्यादा line देख नहीं सकते text की लेकिन अगर हम एक user से एक बड़ा paragraph और एक proper text एक पूरा essay उससे ले रहे हैं तो हम तो नहीं चाहेंगे कि user के पास review करने की सिरफ इतना ही इताकत हो कि वो जस्ट एक line में दो तीन words को review कर सकता हो हम तो चाहेंगे न कि user अपना पूरा paragraph आप देख सके उसको review कर सके बार-बार मुख्लिफ words को read out कर सके उसके लिए हमारा जो input का tag है ना यह workable नहीं है यह हमारे पर suitable नहीं है तो उसके लिए जो हमारा element use होता है वो हमारा element है text area यह element है हमारा text area और इसका अगर syntax देखें तो एक opening tag है और एक closing tag है अगर हम इसको VS code के अंदर use करें text area और यह हमारा text area का element है और अगर इसको browser के उपर देखें तो यह कुछ इस तरह का है जो के एक input की तरह ही नजर आ रहा है लेकिन इसमें अंदर कुछ थोड़ी से differences है पहला difference तो यह है कि इसका size थोड़ा सा बड़ा है जिन दूसा difference ही है कि user अपने choice के उपर भी इसका size बड़ा कर सकता है अगर मैं इसके right hand side के corner पे आज़ू नीचे bottom के corner पे तो यहाँ पर अगर देखें तो मेरा कसर change हो जाता है और अगर इसको मैं यहाँ पर click करके drag करूँ तो यह काफी ज़्यादा dragable भी है और मैं इसको size बड़ा भी कर सकता हूँ अब for example अगर मैं एक user पूरा paragraph यहाँ पर लेना है तो वो अपना पूरा paragraph यहाँ पर पढ़ सकता है read out कर सकता है लिख के तो यह basically फरक है input और text area के अंदर के यहाँ पर इसका size बड़ा है और यह long form की input के लिए इस्तमाल किया जाता है next हमारा जो input का type है हमारे पास input का tag element जो हमारे पास है form का वो है select का element अब select का element को केला नहीं पढ़ा जा सकता इसलिए अब हम एक ही साथ दो elements को study करेंगे select और option को ठीक और एकर इनका आम syntax देखें तो select भी opening और closing का tag है और option भी opening और closing का tag है अभी हम इसको अपना vS code के अंदर write करेंगे हम बाकी inputs को clear करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे select और अब select के अंदर option का tag जाएग और इस option के अंदर हम कुछ value देंगे जिसा के for example अगर हम किसी user से उसकी city का पूछ रहे हैं तो हम यहाँ पर कुछ city के options देंगे लाहूर हम यहाँ पर एक और option का tag लगाएंगे अगर हम दो options दियें इस select के element के अंदर अगर हम इसको ब्रावजर को पर देखें तो अब हमारे पास एक यहाँ पर input टाइप आ गया है और इसके अंदर जो हमारा multiple 5 से 7 हमारे पास predefined options हों जिसके अंदर से हमने user को select करवाना हो तो उसके लिए हम क्या use करते है select का element अब option के साथ यहाँ पर एक और इसके अदर attribute पर जाएगा जो कि जाएगा value का और value क्या होगी value same वही होगी जो आप display करवा रहे हैं या slightly different होगी लेकिन आपकी value यह वली जो आपका attribute है यह आपका contribute करेगा जब आप server से इसका data collect करे होंगे programming language, javascript या python जिससे भी आप जब इससे data collect करें होंगे इसका यह वाला data parse नहीं होगा data यह वाला जाएगा server के पास ठीक है जो आपके इसके attribute में दिया होगा तो mostly cases के अंदर तो यह वाला text और यह वाला text same ही होते हैं कुछ cases different होते हैं कि यह वाला text camel case कर दिया जाता है और यह वाला normal रखा जाता है तो यह different cases हैं लेकिन अगर दोनो values same भी हों तो भी work कर जाएगा और select का basically यह syntax है कि select का element opening और closing और उसके अंदर option के text जाते हैं जिसका opening और closing के दर्मयान content जाता है जो आपने web page के उपर display करवाना हो और उसके आपका जो attribute है था value का उसके अंदर आपकी वो value जाती है जो आपन select का next element देखें कि हमारा कौन सा है next element हमारे पास है button अब हमें अगर पहली example जो हमने देखी थी तो उसमें नीचे एक button था login का Facebook पर इसी तरह यह भी button है इसका अगर syntax देखें तो opening और closing tag है अगर हम इसको यहाँ पर create कर लें अब button तो हमारा create हो गया अगर वेब पेज के ओपर हम देखें तो यहाँ पर एक चोट असा button नज़र आ रहा है लेकिन हम जिससे के आप में first example के अंदर button के ओपर login लिखा हुआ था तो उस तरह के इसके अंदर लिखने के लिए हम opening और closing के दरम्यान यहाँ पर login लिख सकते ह या submit लिख सकते हैं या कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर login लिखा हुआ है लेकिन अगर यहाँ पर हम एक form किसी से data collect करवा रहे हैं तो हम क्या लिखेंगे submit ताहां कि user अपना data जो है वो submit करवा सकते हैं अगर refresh करें तो यहाँ पर submit आ जोगे तो यह हमारा button का element next element पर हम दे element है और इसका syntax अगर देखें तो opening और closing tag है इसका अब label का element as self तो data किसी से user से collect नहीं करता खुद data collect नहीं करता लेकिन बाकी तमाम data collect करने वाले elements के लिए इस साथ use होता है label for example अगर हम यहाँ पर देखें इन तमाम को remove करना पड़ेगा मैं then यहाँ पर input एक टाइप करें और then type text अगर ब्राउजर पर हम जाएं और refresh करें हमारे पास यहाँ पर एक input तो आगी लेकिन अब अगर हम इसी input को replicate कर दें तीन दफ़ा हम तीन मुक्तलिफ किसम के data अपने उदर से collect कर रहे हैं लेकिन अब user को कैसे पता चलेगा कि इस input में कौन सा data input करना है यहाँ पर कौन सा करना है यूजर को दो नहीं मालूम ना हमने तो तीन उदर input कर दी है लेकिन अब user को दो नहीं पता कि इन तीनों में मुक्तलिफ data है मुक्तलिफ कौन सा data अपना provide करना है यूजर ने उसको बताने के लिए हमारा जो element use होता है form के अंदर वो एक label होता है label basically उसके name के अंदर ह है कि वो label create कर रहा है अब label के अंदर text जाएगा जैसा कहा हम first input जो है हमारा हम किसी का name क्लेक कर रहे हैं हम लिखेंगे first name right हम ऐसा बताएंगे user को कि आपका जो पहला element हो आपका क्लेक कर रहे है first name then second element आप second input के बाद आएगा आपका label और यहां पर हम लिखेंगे last name अब हमें क्या मालूम हो गया कि first element जो हमारा input का है वो हमारा first name क्लेक कर रहे है second वाला हमारा last name क्लेक कर रहे है और third वाला basically कोई हमारा id क्लेक कर सकता हो id number क्योंकि आप हम number क्लेक कर रहे है तो आप हमारा type text नहीं आएगा type हमारा आएगा number अब हमें क्या मालूम हो गया अब हमें क्या मालूम हो गया कि हमारा जो first input है वो हमारा first name क्लेक कर रहे है second input जो है हमारा last name क्लेक कर रहे है और third वाला जो है हमारा id number क्लेक कर रहे है तो यह हमारा लेबल है कि हम अपने input को label out कर सकें कि इस हमारा जो यह वाला input है यह हमारा क्या data क्लेक कर रहा है तांकि user को कुछ समझ आ सके कि वो कौन सा data किस में input करें तो यह label का element था then हमारे पास जो element आएगा वो आएगा field set और legend का अब यह दोनों को हमें कठा पढ़ना पड़ेगा जैसा कि अब पहले select और option को हमने कठा पढ़ा है अब field set और legend को हमें कठा पढ़ना पड़ेगा और इसी तरह अगर हम यहां पे देखें तो इसका syntax दोनों का opening और closing tag मुझूद है हमें भी इसी तरह उपनिंग और closing tag लिखना पड़ेगा for example क्या हो कि हम ने एक यह यहां पर personal data user का correct किया है लेकिन इसी को हम क्या करते हैं copy कर लें और हम थोड़ा से नीचे आ दें और यहां पर paste कर दें और हम बजाए first name के हम यहां पर अब उसका push लें के वो कौन सी कंपनी में काम करता है तो company के वो कौन सी कंपनी में काम करता है then हम उसका हम पुछने profession I think दो हैं हमारे पास input काफी है अब हमारे पास दो मुक्तिलिफ किसम के जो हैं हमारे पास input types आ चुकी है जिसमें हम first में है तो हम उसका personal data click कर रहे हैं then second के अंदर हम उसकी professional life को collect कर रहे है data अगर हम अपने website को पर देखे तो यह तमाम तो एकठा ही आ चुका है सारा इस थोड़ा सा error इसमें open निची आ रह बचता है line को देख करने के लिए अब यहां पर मारे पास यह ठीक हो गया अब अगर हम देखे में आब मारे पास दो मुक्तिलिफ किसम के data और होरे है यह personal कैलेक्ट हो यह प्रफेशनल क्लेक्ट हो रही है अब इनको डिफरेंट्स बताने के लिए कि ये वाला परसनल है और ये वाला प्रफेशनल है हम यूज करेंगे हमारे जो elements है field set के और legend के ठीक अब हम देखेंगे field set का element हमारा field set और अब इस field set के अंदर हमारा एक field से related proper sara का sara input का हमारा element रहोंगे वो चले जाएंगे जिसना कि अगर हम उसकी life के बारे में collect कर रहे थे परसनल life के बारे में तो वह एक सारी मारी field हो जाएगी और इस field set के अंदर हमारा element आएगा जूकि है legend का और इस legend के अंदर हमारा कुछ टेक्स आएगा जैसा कि हम लिख सकते हैं परसनल life और हम अपनी website के उपर देखेंगे अब हमारा जो जो हमारा परसनल life के लिए collection थी first of all हम तोड़ा सा इसमें डेटा को हम कर लेते हैं इस format कर लेते हैं और input के बाद हम एक BR tag डाल देते हैं ताकि line break हो जाए अब वहां मैं अगर देखेंगे तो हमारा एक field अलादा हो चुकी है एक हमारा border बन चुका है जिन data के जिस input के अंदर हम उसका personal life का data collect कर रहे थे उन तमाम के एर्दगेद एक border आ चुका और वहां पर एक हमारे पास heading आगी जो कि है personal life जो कि हमने legend के अंदर लिखी थी अगर हम legend को remove कर दें हमारा legend remove हो गया जस्ट एक border आ गया एक field अलादा कर देंगे कि यह personal life के लिए हम legend को यहां पर दोबारा रखेंगे और एक दोबारा field set हम बना लेंगे और इसके अंदर हम एक legend भी बना लेंगे और इस legend के अंदर हम लिखेंगे professional information के हम अब उसकी professional information क्लेक कर रहे हैं user अब हमारा जो professional information के लिए input हमने यूज किये थे वो सारे के सारे इस field के अंदर आ जाएंगे और अगर हम ब्रावजर के उपर देखें हमारा आब हमें पता लग गया कि यह वाला field सारी जो है यह हमारी personal life के लिए हैं और यह वाली professional information के लिए हमारी तो यह field सेट और legend का है elements के हम अपने forms को अलगदा करने के लिए इस्तमाल करते हैं field सेट और legend के element को next हमारे पास जो हमारा last element है वो है हमारा option group opt group और इसका syntax अगर हम देखें तो इसका opening और closing अब यह इस्तमाल यहां पर तो नहीं मुझूद होता और फॉर अग्जेंपल अगर यहां पर हमने एक company का पूछा है कि किस में working करते हैं और एक profession का पूछा है कि आपका क्या profession है तो क्या हो कि हमें जस्ट एक हम हमारे पास के उनी profession के हमें लोग चाहिए एक software engineer और एक हमारे पास chef और एक हमारे पास construction worker इन तीनों professions के सिर्फ लोग चाहिए तो उनके लिए हम input type text अगर हमने डाल दिया तो इसमें तो लोग कुछ भी input कर सकते हैं तो अगर हमारे पास predefined हो उसके लिए अभी हमने discuss किया था कि हम यूज करते हैं select और option इसी तरह अगर हम यहां पर देखें कि input type input को हम remove करें और यहां पर एक हम अपना select का बना लें और इसके निरा हमारे कुछ options चलिए इसकी value हमारे पास हमने discuss किया थी कि server के लिए जाएगी अभी हम values में लिख देते हैं software engineer short form यूज करेंगे अब हमेरे पास आ लेगा यहां पर शेफ इसकी value भी शेफ आएगी वगर हम अपने ब्रावजर पर आप देख लें तो हमारा input जो था एक मारे पास field थी उससे हटके एक मारे पास drop down हो चका है लेकिन क्या हो कि हमारे पास अब सिर्फ तीन के बजाए काफी सारे हैं हमारे पास यहां पर options मुझूद हो उन उन तमाम options को जिस तरह हमने मुख्तलिफ forms को अलग-अलग कर दिया है उन तमाम options को हमने अलग-अलग करना हो तो कैसा होगा अगर हम यहां पर देख लें एक construction ए और अगर हम इन तमाम options को different करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे एक option बना लेंगे और इन तमाम options को हम इसके अंदर shift कर देंगे अगर हम अपने browser के उपर देखें अब हमारे पास एक option अलएदा बन चुका है इसके अंदर हम construction के लोगों को डाल दें अब हमारे पास मुक्तलिफ एक हमारे पास spacing आ चुकी है मुक्तलिफ options के अंदर कि हमारे पास operator engineer अलएदा है हमारे पास यह मारे अलएदा professions है और यह हमारे पास अलग professions है इस तरह options के मुक्तलिफ आप group बना सकते हैं जिस तरह आपने field set to use करते हैं अपने input के मुक्तलिफ groups बनाएते हैं इसी तरह आप options के भी मुक्तलिफ group बना सकते हैं अब हमारे पास एक short video आएगी YouTube channel के उपर आप लोग YouTube channel को subscribe कर लें like कर दें और यहां पर एक short video आएगी जिसके अंदर यह वाला form create किया जाएगा इसकी practice के लिए हम YouTube के उपर एक short video डालेंगे वही video आपकी आप Facebook और Instagram पर भी find कर पाएंगे तो उसके links भी description में होंगे आप देख लें और यह वाला form create किया जाएगा example के तोर पर अब यह थे हमारे forms के element और यह हमारा topic आज का जो forms का है वो clear हो गया अब हम move करेंगे अपने next topic के उपर तो अब हम देखेंगे inline versus block elements का difference अगर हम top की इसको देखें अपनी definition को तो यह definition हमारे पास यहां पर मुझूद है block level element की और bottom वाली हमारे पास मुझूद है inline element की अगर हम top की इसको देखें information को my definition जो हमारी block level की है HTML elements that typically start on a new line and occupy the full width available और block level elements जिसना के हम अगर example के उपर देखें तो यह उपर वाले क्या है सारे block level elements है के हर element एक new line के उपर शुरू हो रहा है और एक पूरी line के उपर जितनी भी width available है वो सारी की सारी occupy कर रहा है एक ही element तो यह है block level element इसी तरह अगर हम देखें inline elements को HTML elements that do not force a new line to begin before or after the element that typically only takes as much width as necessary के ऐसे elements के जो एक new line पे force ना करें start होने से और उतनी space लें जितनी उनकी original width है कोई width की space वो ना लें वो क्या है inline elements जैसे कर हम देखें bottom के उपर इस example पे के हमारे पास हर element अपनी bits ले रहा है और new line के उपर begin नहीं कर रहा है हर element क्या कर रहा है अपनी अपनी width occupy कर रहा है और नीचे वाली line के उपर shift नहीं कर रहा है एक ही line के उपर काफ़ सारे elements मुझूद है multiple elements एक line के उपर मुझूद है यह difference है basically inline और block level elements का हम देखेंगे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे के मुझूद inline और block level elements कौन-कौन से है HTML के अंदर लेकिन difference basically इनका आपने याद रखना है कि inline और block level elements के अंदर difference का होता है कि block level elements पूरी width लेते हैं और नीचे वाई line के उपर begin करते हैं और जो inline elements होते हैं वो एक ही line के अंदर multiple elements भी आ सकते हैं same line के अंदर उनको यह नहीं जरूरी होता कि आपको new line के उपर begin हो अब हम देखेंगे html के अंदर एक बहुत ही जादा important element जो हमारे पास है जो के है div element ठीक जो div का tag हमारे पास है div element जो हमारे पास है html के अंदर यह one of the most used element html language के अंदर जो अगर मैं personally देखूं या अगर आप लोग search भी इस बारे में करें तो हमारे पास जो most used element html के अंदर है वो है div element आप देखते हैं कि div element होता क्या है ठीक है क्या बनता इससे तो the div element in html is a block level container used for grouping and styling other elements अब यहां पर थोड़ा सा इसको हम decompose करेंगे यहां analyze करके हम इसको study करेंगे कि क्या कहा जा रहा है यह जो div element है basic नहीं वो क्या है कि एक block level element है जो के use होता है container करने के लिए बुक्तलिफ other elements को अपने अंदर और उसका mostly case use case क्या होता है कि हम उन तमाम elements को same style देना होते हैं हम css use करते होगे तमाम elements को same style देना चाहते है, तो हम क्या करते है उन तमाम elements को एक div डाल देते हैं और कहते हैं कि यार यह डिव को यह वाला style देतो तो क्या होता है कि उन तमाम elements भी वाला style apply हो जाता है क्योंकि उनको सब हमने group किया होता है एक div के अंदर जैसे कि अगर देखा जाए school के अंदर एक पूरी class मुझूद होती है students की अगर कोई problem हो या कोई अगर बात बतानी हो तो उस class को बता दी जाती है उसके class के CR को बता दी जाती है तो तो तमाम class को आगए canpay कर देता है तो क्या होता है management को पूरी class के student साथ अलाइदा अलाइदा बात नहीं करनी पड़ती है इसी तरह div element है कि तमाम elements को जितनों को भी हम चाहते हैं कि यह वरा CSS हमारा यह यह वरा style उन पे हमारा available हाई तो हम क्या करते हैं कि तमाम को अपनी div के अंदर रखते हैं और div को बता लेते हैं कि यार यह वाली styles हैं यह वाली styles apply होने हैं तो वो क्या करता है कि तमाम elements पे apply होदी हो जाते हैं अगर हम यहाँ पर देखें example के अंदर तो anything can go inside a div कोई भी element जितने भी CSS में element है अपने HTML के अ अब तक हमने यह और भी आगर देखनी हैं तो तुमाम के तमाम elements div के अंदर आ सकती हैं कोई contradiction नहीं है कोई problem नहीं है इसके अंदर तमाम elements div के अंदर आ सकते हैं उसका syntax क्या है एक उपर div है और यह नीचे div है यानि के opening और closing div है और इसके अंदर कोई element है अब next माने पास है span element div की तरह यह भी एक बहुत जरूरी element है लेकिन इतना इसका use case नहीं है जितना div element का है और span element क्या है कि कुछ similar है div element के साथ लेकिन एक keys का difference है वो difference क्या है कि the span element in HTML is an inline container div क्या था आपका था block level container और आपका span क्या है inline container है used for styling and grouping inline elements अब जो div था ना वो basically इस्तमाल होता है block level elements को कठा करके उन पर style apply करने के लिए और जितना भी आपको use case भी मैंने div का बताया same span का है लेकिन यह क्या करता है कि just आपका inline elements के उनको style करने के लिए इस्तमाल होता है जबके div block level के लिए इस्तमाल होता है अगर यह basically अगर मैं देखू कि यह पूरी line है और इसमें मैंने for example मैंने इस line को एक मुख्तिलिफ एक specific color देना है मैंने ठीक मैं क्या करूँगा कि मैं इसके start पर आउंगा then I will add a span element ठीक जिसको मैं close करूँगा after the text जहां तक मुझे एक मुख्तिलिफ उनका एक group बनाने अब क्या हुआ कि यह एक proper एक group बन चुका अब मैं क्या कर सकता हूँ कि इसको एक idea या class देके आगे मैं इसको further on identify कर सकता हूँ कि यह वाला जो हमारा बस elements बन गया एक नया element बन चुका है अब इसको मैं call out कर सकता हूँ हाँ बजाए इसके कि मैं पूरे text के उपर करूँ ठीक इस selection के उपर difference कोई नहीं हो सकता लेकिन बजाए पूरे के मैं कर सकता हूँ या फिर मैं आप कर सकता हूँ जिस पर मैंने span को add कर दी अभी जब हम css देखेंगे तावा हम span और div का use case देखेंगे अची तरह अभी के लिए जस्ट इतना ही क्लिए होना काफी है कि div element जो है block level container है और span है वो inline container है अब एक fun topic हमाला जो है वो शुरू होने वाला है जो के है emitt ठीक emitt एक basically technology है जो के vs code के अंदर built-in है जो के हमें allow करती है थोड़ा code लिखने के लिए यानि कि short लिखने के लिए जिससे expand काफी ज़्यादा हो जाता अभी के लिए starting में gees को आपने use नहीं करना जैसे आपको elements के tags proper तरीके से याद हो जाए then आप emitts use कर सकते हैं अभी के लिए मैं नहीं करूँगा आपको के suggest कि आप लोग यूज करें emitt लेकिन आपको पता होना चाहिए इसलिए मैं बता रहा हूँ के emitt को use करने के लिए आप अभी हम देखेंगे कि most commonly कों से emitts हमारे पास use किये जाते हैं इसकी definition देख लेते हैं जिससे हमारे पास html और css का code generate हो जाता है अगर हम example यहाँ पर देखें कि हमारे पास एक h1 element है हमने यहाँ पर select किया हुआ है ठीक है h1 then हम उसको multiply कर रहे हैं 3 के साथ और फिर हम dot heading उसके लिखा हुआ अब मैं इसको आपको बताऊं कि इसका क्या बनेगा इस पूरे का एक और वो class के attribute का जो text होगा वो होगा values की जो होगी heading अब इसको VS code के नदर हम जल्दी से देखेंगे कि हम अगर यहाँ पर आ जाएं क्या होगा अब हमें 3 heading तो हम क्या हम बजाए इसके कि h1 इदर एक बनाए ठीक h1 बनाए close करें अगली line पर आए दुबार h1 बनाए तो then वह क बता है कि हमने 3 h1 बनाने है तो हम क्यों ना उसको rapidly जल्दी से generate कर लें जैसके हम h1 लिखें then static का sign जो के multiplication के लिए उसके आजाता है then हमें क्यूंके 3 बनाने है तो 3 अब enter करेंगे तो क्या होगा कि 3 मुक्तिलिफ h1 बनगे अब 3 मुक्तिलिफ h1 बनगे लेकिन क्या था कि हमे लिखेंगे नहीं इसकी भी हमारे पास habit मुझूद है हम यहाँ पर आजाएंगे वापिस और यहाँ पर हम लिखेंगे dot क्यूंके class के लिए dot इस्तमाल होता है और हम यहाँ पर लिखेंगे heading अब हमारे पास क्या होगा कि 3 मुक्तिलिफ h1 बनगी तमाम में एक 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 attribute है जो कि है class heading का लेकिन क्या हो कि हमें class तो नहीं चाहिए थी हमें id चाहिए थी तो हम लिखेंगे hash heading तो इससे क्या होगा कि बजाए class के attribute के अब id का attribute आ जाएगा और enter दबाएंगे तो 3 मुक्तिलिफ आगे id आगी अब और इसी तरह मुक्तिलिफ abbreviations हैं अब क्या हो कि हमें इसके heading के अंदर हमें a span tag चाहिए आप क्या हुआ कि हर एक heading के अंदर a span tag आगे चीक यह child combinator है कि हम जो हमारे element बना रहे होते हैं उसके अंदर हम उसका एक children add कर सकते हैं इसी तरह हम expand कर सकते हैं आगे इसको कि हम span को भी मुक्तिलिफ elements के साब multiply करवा दें या इस तरह मुक्त comment हमारे पास use होता है emit हमारे पास एक वो हम इज़र लिख लेंगे एक new file बनाएंगे जब भी आप new file बनाते हैं na vs code के अंदर और आप एक अपना project शुरू कर रहे होते हैं तो एक emit use में आता है जो कि है यह वारा sign ठीक है इस exclamation sorry मैं जो से कहने में तोड़ा problem हो रहा है तो उसके responsible है इसके लिए अब हम जब भी इसको enter करेंगे तो वो code आ जाएगा इसके अंदर तो अब अगर हम enter करें तो हमारे पास एक boiler plate code आ चुका है जिसके अंदर हमारे पास head tag setup है हमारे पास title का tag है यह दो meta tags हैं जो कि हमने देखे थे कि बहुत जरूरी है और इस तरह body calumet ह नहीं लिखना पड़ा हमें क्या था कि एक हमें exclamation mark दिया और दिन हमारे पास सारा का सारा code आ चुका तो यह मुक्तलिफ emits हमने अभी एक दो emits देखें जिस तरह जिस तरह हम आगे बढ़ते जाएंगे इन्शाला अपने projects करेंगे तो हम तमाम emits को देखेंगे मुक्तलिफ emits को देखेंगे आप गूगल पर भी सार्च कर सकते है emits की अपनी एक website भी है emits.io आप वहां पर भी जाकर सार्च कर सकते हैं मुक्तलिफ emits और मुक्तलिफ documentation हैं हम भी जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे project करेंगे इंशाला हम देखेंगे तमाम emits को जो की use में आती है developers के तो आज का lecture जिस इतना ही था हमने मुक्तलिफ किसम के हमने form देखा सबसे पहले HTML के अंदर के form के element को कैसे बनाते है प्रोपर एक form को कैसे design किया जाता है उसको कौन कौन से element use होते है then हमने inline versus block element का difference देखा development और span element देखा और हमने देखा emits के क्या होती है technology और इसकी झाला अपस मुलका तो देखा झाल ज्याला आपस मुलका हो गी नेखा जाटेखा जांडेखा जाता है झाल झाल